Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे
सोया चाप स्टिक, और ये खास करके बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और बहुत ही टेस्टी होता भी है खाने में। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, पूरा वीडियो ज़रूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं और देखिए कितना बढ़िया टेस्टी बना है। यहाँ मैंने 300 ग्राम चाप लिया है और ये आपको इजीली कोई भी किराने स्टोर में मिल जाएगा। और इसको हम सबसे पहले बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ मैंने लगभग आधा लीटर पानी रखा है बॉईल होने के लिए। इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक। गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें। इससे पहले एक बार आप इसको धो ज़रूर लीजिएगा। तो मैंने इसको पहले से ही धो के रखा था। और यहाँ हम रख देंगे इसको बॉयल होने के लिए और इसको मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए बॉयल कर लेंगे। ये फ्रोज़न होता है तो इसलिए थोड़ा सा इसमें स्मेल होता है और बॉयल कर देने से थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाएगा और इसका जो स्मेल है वो भी चला जाएगा। और दो तीन मिनट बाद यहाँ देखिए बॉयल आ चुका है और इसको हम एक बार उलट पलट कर देंगे ताकि अच्छे से बॉयल हो जाए। और दो से तीन मिनट हम इसको और बॉयल कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही करना है। तो यहाँ देखिए लगभग छः से सात मिनट हो चुका है इसको बॉयल करते हुए। गैस को ऑफ़ कर देंगे और ये काफ़ी बढ़िया सॉफ्ट हो गया है। गैस को ऑफ़ कर देना है और फटाफट से इसको पानी में से निकाल लेंगे। इसको पानी में नहीं छोड़ना है। तो यहाँ हम इसको पानी में से निकाल लेते हैं। पानी में अगर आप इसको छोड़ देंगे ना ज़्यादा देर तो ये काफ़ी सारा जो पानी अब्जॉर्ब कर लेगा। तो पानी में आपको इसको ज़्यादा देर नहीं छोड़ना है। तो यहाँ हम इसको निकाल लेते हैं। तो ये लीजिए यहाँ पर मैंने सारा निकाल लिया है। अब हम इसको ठंडा होने देते हैं और यहाँ ये ठंडा हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा जो इसका स्टिक है ना यहाँ से यहाँ से हम थोड़ा सा इसको हटा देंगे। पूरा नहीं हटाना है, बस इतना हटाना है कि बस पकड़ने लायक हो जाए। अब हम एक स्टिक में दो से तीन कट लगाएंगे एक तरफ से, जैसे मैं लगा रही हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं, दोनों तरफ से लगाना है। देखिए इसी तरह से सब में हम यहाँ से थोड़ा सा हटा करके और दो से तीन कट लगा लेंगे। तो सारे स्टिक में यहाँ पर हम लगा लेते हैं इस तरीके से कट। यहाँ पर इसमें ना अंदर तक इसमें फ्लेवर जाएगा इसलिए।
आप चाहे तो इसको स्टिक को निकाल कर भी फ्राई कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको ऐसे ही करूँगी। मैंने सारे स्टिक में कट लगा लिया। अब हम इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ हमने एक बर्तन ले लिया है। इसमें हम डालेंगे चार चम्मच दही। दही फ्रेश होना चाहिए, मतलब ज़्यादा खट्टा मत लीजिएगा। आप दही कोई भी ले सकते हैं, बाज़ार वाला या फिर होममेड। तो यहाँ मैंने इसमें डाल दिया है चार चम्मच दही। अब हम इसमें डालेंगे दो छोटी चम्मच बेसन। तो यहाँ मैंने डाल दिया है बेसन। इसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पर एक छोटी चम्मच लाल मिर्च, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। और ये है एक छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर, इससे काफ़ी बढ़िया टेस्ट आता है, तो ये आप ज़रूर डालना। और यहाँ पर हम सारे मसाले को अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे, काफ़ी अच्छा स्मूथ मसाला होना चाहिए। और इसके बाद यहाँ पर हम एक बड़ा चम्मच तेल डाल दे, डाल देंगे। तो यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, आप कोई भी तेल इसमें डाल सकते हैं खाने वाला। तो यहाँ पर मसाला तैयार है। अब हम सारे स्टिक में यहाँ पर मसाला लगा लेंगे। तो एक साथ भी आप लगा सकते हैं, मैं यहाँ पर एक एक करके लगा रही हूँ ताकि मसाले अच्छे से लगे। अगर आप एक साथ भी लगा रहे हैं तो कोशिश कीजिएगा कि सारे स्टिक में ना मसाले खूब अच्छे से मिक्स हो सके, मतलब अच्छे से इसके मसाले इसमें लगने चाहिए, मसाले खूब अंदर तक इसका फ्लेवर जाना चाहिए। तो यहाँ देखिए मैंने सारे स्टिक में मसाला डाल दिया है, लगा दिया, खूब अच्छे से मिक्स कर दिया है। दस मिनट के लिए रखेंगे इसको साइड में। तो यहाँ देखिए दस मिनट हो चुका है। दस मिनट में इसमें अंदर तक अच्छे से फ्लेवर आ जाएगा। तो यहाँ देखिए दस मिनट हो चुका है। अब यहाँ पर इसमें से हम एक स्टिक निकालेंगे और इसके ऊपर यहाँ पर हम लगाएंगे ब्रेड क्रम। तो यहाँ मैंने ब्रेड को ग्राइंड करके ब्रेड क्रम बना लिया है और इस तरह इसके ऊपर अच्छे से कोट कर देंगे जितना हो सके, खूब अच्छे से कोट कर लेना है। तो सारे स्टिक में इसी तरीके से हम यहाँ पर कोट कर लेंगे। और ये लीजिए यहाँ पर मैंने सारे स्टिक में अच्छे से इसकी कोटिंग करके रख लिया। यहाँ पर चलते हैं हम इसको फ्राई करने के लिए। और इसको फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है और गैस के फ्लेम को हम यहाँ पर लो टू मीडियम पे रखेंगे। तेल गर्म हो चुका है, हाथों से आप चेक कर सकते हो, ऊपर से हाथ लगा करके हीट आ रही है अच्छी। और एक बार में आप ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो पलटने के टाइम ना दिक्कत हो सकता है। तो यहाँ मैंने तीन ही डाला है। और एक तरफ से मतलब नीचे से जैसे ये गोल्डन कलर हो जाए ना तो आपको पलट देना है।
तो यहाँ देखिए एक तरफ़ से काफ़ी बढ़िया सा कलर आ गया है। तो यहाँ हम पलट देते हैं सबको। गैस के फ्लेम को हम लो टू मीडियम पे ही रखेंगे ताकि अंदर तक ये अच्छे से फ्राई हो पाए, नहीं तो अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो यहाँ मैंने सबको पलट दिया है खूब अच्छे से। और दूसरे तरफ़ से भी अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई करेंगे। और इसका कलर आपको जैसा चाहिए मतलब हल्का लाइट या ज़्यादा डार्क आपको चाहिए, वो ज़्यादा गोल्डन तो वैसा आप रख सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको एक और बार पलट दे रही हूँ ताकि थोड़ा सा इसका कलर जो है ना और डार्क हो जाए। देखिए इस तरफ़ से जैसा है ना वैसा ही कलर हम उस तरफ़ से भी थोड़ा सा और फ्राई करके इसको कर लेंगे। इसको फ्राई होने में लगभग चार से पाँच मिनट का टाइम लग जाएगा तो जल्दीबाजी मत कीजिएगा। और यहाँ पर ये अच्छे से दोनों ही तरफ़ से बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया, इसको हम निकाल लेते हैं। और और सेम प्रोसेस से हम जो बचा हुआ है ना उसको भी हम फ्राई कर लेंगे। तो हम इसको निकाल लेते हैं। और ये लीजिए, मैंने यहाँ पर सारा फ्राई कर लिया है और देखिए कितना बढ़िया बना है, कितने अच्छे से फ्राई हुआ और कितना टेस्टी दिख रहा है ना इसको तो देखते ही बच्चे टूट पड़ेंगे और घर में सभी को बहुत पसंद आएगा। आपको जब भी कभी चटपटा खाने का मन करे तो इसको आप बना सकते हैं। आपने देखा इसको बनाना कितना आसान है और काफ़ी इजी तरीका मैंने बताया भी है इसको बनाने का। तो आप भी इसको बनाइए और एंजॉय कीजिए। तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।